हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। मैं राकेश प्रजापत आज आप सभी नर्सेज के लिए एक नई नर्सिंग ऑफिसर वैकेंसी लेके आ गया हूं। और वैकेंसी की सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें All India के कैंडिडेट्स फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और गवर्नमेंट की परमानेंट वैकेंसी आप सबके लिए होने वाली है। तो भर्ती को निकाला है खड़की छावनी परिषद ने। खड़की छावनी परिषद की ये वैकेंसी होने वाली है और 22 जून 2022 को इस वैकेंसी का नोटिफिकेशन आया है। परमानेंट वैकेंसी है, काफ़ी पोस्ट हैं इसमें। अपने जो पाँच नंबर पे स्टाफ नर्स यानी नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी है उसकी स्पेशली बात करने वाले हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको बता देता हूँ कि ऑफलाइन फॉर्म है वो आपको भरना है और आपका जो लिफाफा है उस पर आपको लिखना है application for the post of staff nurse और पंद्रह आठ दो हज़ार बाईस शाम को पाँच बजे तक आप इस फॉर्म को सेंड कर सकते हैं। कहाँ पे सेंड करना है ये ऊपर यहाँ पे आपको एड्रेस दिया गया है। इसका हेड क्वार्टर है वो पुणे महाराष्ट्र में होने वाला है। अब अपने बात करते हैं पोस्टों की। तो अपने नर्सिंग की जो पोस्ट है उसकी स्पेशली बात करेंगे तो यहाँ पे स्टाफ नर्स नर्सिंग ऑफिसर की पोस्ट है। यहाँ पे आठ पोस्ट टोटल दी हुई है। पैंतीस हज़ार चार सौ से लेकर एक लाख बारह हज़ार चार सौ का आपका अच्छा पेमेंट रहेगा। बीएससी नर्सिंग का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, जीएनएम का ऑप्शन यहाँ पे नहीं दिया गया है। बीएससी नर्सिंग के फ्रेशर कैंडिडेट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल क्वालिफिकेशन में आपसे कहा गया है कि basic life support certificate course अगर किया हुआ है या advance cardiac life support certificate का कोर्स किया हुआ है तो अच्छी बात है, नहीं किया हुआ है तो बीएससी नर्सिंग के फ्रेशर कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। एज है वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल्स के अकॉर्डिंग रहने वाली है, उसी के अकॉर्डिंग है वो छूट रहने वाली है। फीस है वो आपकी तीन सौ रुपये की फ़ीस नॉन रिफंडेबल रहने वाली है। S C S T ex serviceman widow divorce judicially separated candidates womens है, पीएच है, उन सबको यहाँ पे किसी टाइप की फ़ीस है वो नहीं देनी है। ये बात यहाँ पे साफ साफ लिख दी गई है। और फीस है वो chief executive officer cantonment board Khadki है, इसके नाम से आपको डीडी बनाकर पे करनी है। और फॉर्म में आपके जो सभी डॉक्यूमेंट्स है ओरिजिनल, उनकी फोटोकॉपी सेल्फ अटेस्टेड है वो साथ में सेंड कर देनी है। अब आपके आ जाता है सिलेक्शन कैसे होगा। तो दोस्तों सिलेक्शन आपका written test plus skill test से होगा। रिटन टेस्ट होगा, उसमें आपके जितनी पोस्ट है यानी नर्सिंग स्टाफ की जैसे आठ पोस्ट है तो तीन गुना यानी चौबीस कैंडिडेट को पास किया जाएगा। उसके बाद में उनका स्किल टेस्ट होगा। हालांकि जो स्किल टेस्ट है वो क्वालिफाइंग नेचर का होने वाला है। तो यहाँ पे आपके सामने एक सौ बीस है वो क्वेश्चन आएंगे, ओ एम आर बेस्ड पेपर होगा और एक सौ बीस मिनट ही आपको पेपर को सोल्व करने के लिए मिलने वाली है। किस चीज़ के क्वेश्चन आएंगे वो भी बात कर लेंगे।
यहाँ पे थोड़ी नेगेटिव मार्किंग भी होने वाली है। इसमें साफ साफ लिखा गया कि अगर आप क्वेश्चन को गलत करते हैं तो एक बटा तीन नंबर है वो, यानी जीरो पॉइंट थ्री थ्री है वो आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होने वाली है। अब आ जाता है एग्जाम का सिलेबस। तो नर्सिंग ऑफिसर की जो एग्ज़ाम है उसमें आपके सामने 120 नंबर, 120 क्वेश्चन, 120 मिनट मिलेंगे। स्किल टेस्ट क्वालिफाइंग होगा, ये मैंने बता दिया। जनरल इंटेलिजेंस रीजनिंग के क्वेश्चन आएंगे, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आएंगे, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड एंड मैथ के आएंगे, इंग्लिश कंप्रहेंशन के क्वेश्चन आएंगे और जनरल नर्सिंग सिलेबस के जो क्वेश्चन है वो आएंगे। टोटल 120 क्वेश्चन होंगे। उसमें जो कैंडिडेट्स पास होंगे यानी चॉइस कैंडिडेट्स को पास किया जाएगा। उसके बाद में उनका स्किल टेस्ट लिया जाएगा। स्किल टेस्ट क्वालिफाइंग नेचर का होगा। आपकी जो मेरिट बनी है उसमें से टॉप एट कैंडिडेट्स को उनका सिलेक्शन किया जाएगा। तो आई होप आप खिड़की छावनी परिषद की वैकेंसी है इसकी पूरी डिटेल समझ गए हैं। फिर भी आपके मन में कोई सवाल हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करिए, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। जल्दी आ जाता हूँ नेक्स्ट लेकर, तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। Thank you friends.